जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, इंडियन आर्मी में एक बहुत बड़ी भर्ती आ चुकी है और ये जो भर्ती है दोस्तों, Uttar Pradesh और Uttrakhand दोनों स्टेट के लिए है। यहाँ पर दोस्तों, Uttrakhand और Uttar Pradesh में जितने भी एआरओ हैं सभी की भर्ती एक साथ है और ये जो भर्ती है दोस्तों वो कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर रानीखेत में होनी है। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक। आज की इस भर्ती से रिलेटेड हम आपको ए टू जेड जानकारी आपके लिए देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले तो आपको बता दें कि ये जो भर्ती है दोस्तों वो हेडक्वार्टर रिक्रूटिंग जोन यानी कि जेडआरओ लखनऊ की तरफ से निकाली गई है और Uttar Pradesh और Uttrakhand के लिए ये जो जेडआरओ है वो कवर करता है। ठीक है, ये जो भर्ती है दोस्तों वो 11 मार्च से 12 मार्च 2021 के बीच में कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर रानीखेत Uttrakhand में होनी है। ठीक है, इस भर्ती के जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं दोस्तों वो 1 फरवरी 2021 से 2 मार्च 2021 के बीच में जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। मतलब 1 फरवरी से 2 मार्च 2021 के बीच में आप इसके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और इस भर्ती में दोस्तों आप Uttrakhand या फिर Uttar Pradesh कहीं के भी रहने वाले हैं, किसी भी एआरओ से बिलोंग करते हैं तो आप उसमें भर्ती में शामिल हो सकते हैं। अभी मैं आपके लिए एआरओ की डिटेल बताऊंगा दोस्तों। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं आगरा एआरओ के अंडर आने वाली सभी डिस्ट्रिक्ट्स के जो कैंडिडेट्स हैं वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है अमेठी एआरओ, नेक्स्ट है उसके बाद में बरेली एआरओ, उसके बाद में मेरठ, मतलब इसको मेरठ कहते हैं, उसके बाद में वाराणसी और लखनऊ, अल्मोड़ा, लैंसडाउन और पिथौरागढ़। ठीक है, उत्तर Uttrakhand में दोस्तों तीन एआरओ हैं, अल्मोड़ा, लैंसडाउन और पिथौरागढ़। और बाकी के जो एआरओ हैं वो लखनऊ, बनारस, मेरठ, बरेली, अमेठी और आगरा। ये सभी जो एआरओ हैं इन एआरओ में आप किसी भी एआरओ से संबंधित हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, अब हम आपके लिए बता दें दोस्तों कि इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है, हाइट है, वेट है वो कितना होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भर्ती है दोस्तों वो ओनली सिपाही d pharma के लिए है। अगर आप सिपाही d pharma में अप्लाई करना चाहते हैं और इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप इसमें भर, इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो 19 साल से 25 साल के बीच में होनी चाहिए और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे से 30 सितंबर 2001 के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए।
हाइट आपकी 163 से लेके 170 सेंटीमीटर तक ली जा रही है। जैसे कि आप सभी को पता है कि इस भर्ती में Uttar Pradesh और Uttrakhand दोनों ही स्टेट्स के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई करेंगे। तो इसीलिए दोस्तों आप अगर Uttar Pradesh के रहने वाले हैं तो आपके 169 और 70 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी और अगर आप Uttrakhand के हैं तो आपकी 163 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी। उसी तरह से दोस्तों अगर आप Uttrakhand के हैं तो आपको 48 केजी वेट और अगर आप Uttar Pradesh के हैं तो आपको 50 केजी वेट की ज़रूरत होगी। दोनों ही स्टेट्स के अगर आप कैंडिडेट्स हैं और आपका जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर होना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सबसे मेन चीज़ मैं आपको बता देता हूं कि इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपके लिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और उसके साथ साथ आपके पास में आप d pharma भी क्वालिफाइड होना चाहिए विद 55% मार्क्स, मतलब इंटरमीडिएट प्लस d pharma आपके पास में ये डिग्री होनी चाहिए, तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस भर्ती में जो आपकी फिजिकल होगा वो इस प्रकार होगा, 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, बीम होंगे, 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस, ठीक है। ग्रुप वन में अगर आप इस रेस को क्लियर करते हैं तो आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे और ग्रुप वन के लिए आपको 5 मिनट 30 सेकेंड का समय दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ग्रुप सेकंड में अगर आप आते हैं तो आपको 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक का समय दिया जाएगा और 48 मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। 10 बीम लगाएंगे तो आपको 40 मार्क्स, 9 में 33, 28 में 27 और 7 बीम लगाएंगे तो 21 और 6 बीम लगाएंगे तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपके लिए ओनली नीड टू क्वालिफाई है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो मैं आप सभी को बता ही चुका हूँ, Uttar Pradesh और Uttrakhand दोनों स्टेट के लिए है। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं दोनों स्टेट्स की तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। अगर आप इस नोटिफिकेशन को देखना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel Shiva online classes से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।